Hello friends, welcome to our channel multi rose life.
Corona virus हो या कोई अन्य बीमारी ही क्यों ना हो, सबसे ज्यादा जरूरी होता है अपना बचाव। ऐसे में इन सबसे बचने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है हेल्दी रहना, और हम सब हेल्दी तभी रहेंगे जब हमारा इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा, क्योंकि जिनके शरीर का इम्यून सिस्टम मजबूत होता है वे हर किसी बीमारी का सामना अच्छी तरह से कर सकते हैं। वैसे इम्यून सिस्टम एक दो दिन या एक दो हफ्ते में मजबूत नहीं होता, इसके लिए आपको नियमित रूप से अपने खान पान का ध्यान रखना होगा। खास तौर पर immunity बूस्ट चीजें खाना बेस्ट ऑप्शन है। इसके लिए विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर चीजें बेहद फायदेमंद मानी जाती हैं। ऐसे में आज हम आपके लिए एक ऐसी ही चीज लाए हैं और वो है आंवला। आंवला सेहत के लिए बेहद लाभकारी होता है। आंवला में vitamin C, iron, calcium, fibre, antioxidant, antiviral से लेकर कार्बोहाइड्रेट और फाइबर मौजूद होता है। आंवला डायबिटीज से लेकर पाचन तंत्र और हड्डियों के स्वास्थ्य को बेहतर करने का काम करता है। ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाकर बीमारियों से लड़ने की शक्ति देता है। आप इसे कच्चा, मुरब्बा, अचार या जूस के रूप में जैसे आपका मन चाहे वैसे सेवन कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके सेवन से मिलने वाले और अनगिनत फायदों के बारे में। पहला है इम्यून सिस्टम को मजबूत करना। आंवला में पाए जाने वाले तत्व शरीर को बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। ऐसे में आंवला के नियमित सेवन से शरीर की immunity बढ़ती है और कई बीमारियों से सुरक्षा मिलती है। आंवले के सेवन से सर्दी, जुकाम, अल्सर, पेट के इन्फेक्शन से राहत मिलती है। रोजाना इसे खाने या इसका जूस पीने से शरीर को अंदर से मजबूती मिलती है। ऐसे में बीमारियों के लगने से बचाव रहता है। दूसरा है डायबिटीज के मरीजों के लिए फायदेमंद। शुगर के मरीजों द्वारा आंवला का सेवन करने से ब्लड शुगर कंट्रोल में रहती है। इसमें vitamin, iron, fibre, antioxidant, antiviral गुण पाए जाते हैं। ऐसे में डायबिटीज के मरीजों के लिए किसी रामबाण से कम नहीं है। तीसरा, लिवर को रखे सुरक्षित। रोजाना आंवला का सेवन करने से लिवर से संबंधित परेशानियों से छुटकारा मिलता है। साथ ही जो लोग लिवर में सूजन की समस्या से परेशान होते हैं उनके लिए भी आंवला का सेवन करना काफी फायदेमंद माना जाता है। चौथा, कोलेस्ट्रॉल को रखे कंट्रोल। आंवला में मौजूद पोषक तत्व इम्यून स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाने से भी रोकते हैं। ऐसे में दिल की सेहत बरकरार रहती है। खास तौर पर दिल की बीमारियों से जूझ रहे मरीजों को इसका सेवन जरूर करना चाहिए। इससे दिल स्वस्थ रहने के साथ इससे जुड़ी बीमारियों के होने के चांसेस कई गुना कम हो जाते हैं। पांचवा है अस्थमा में फायदेमंद। जो लोग अस्थमा की बीमारी के शिकार हैं उन्हें अपनी डाइट में आंवला कच्चा या उसका मुरब्बा बनाकर या अचार या जूस, जैसे आपका मन करे किसी भी रूप में अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल करें। इसके सेवन से सांस से जुड़ी परेशानियां दूर होने में मदद मिलती हैं। छठा, कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ाने से रोकता है। ये शरीर में कैंसर की कोशिकाओं को पनपने से रोकता है। ऐसे में कैंसर से बचाव करने के साथ शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आंवला को अपनी डाइट में शामिल करना बेस्ट ऑप्शन है। सातवां, बेहतर पाचन तंत्र के लिए विटामिन सी से भरपूर आंवला का सेवन करने से पाचन शक्ति मजबूत होती है, साथ ही पेट से जुड़ी बहुत सी परेशानियों से राहत मिलती है। ऐसे में पाचन तंत्र को दुरुस्त बनाए रखने के लिए डाइट में आंवला को जरूर शामिल करें। तो ये आज हमने आपको बताया कि एक आंवला आपकी immunity स्ट्रॉन्ग करने के साथ साथ आपको कई बीमारियों से निजात दिला सकता है। इसके लिए आज से ही अपनी डाइट में आंवला को जरूर शामिल करें। आप आंवला कच्चा खा सकते हैं, आंवले का पाउडर भी बना सकते हैं या आंवले का मुरब्बा भी खा सकते हैं या आंवले का जूस भी पी सकते हैं। जैसे आपका मन करे आप इसका उस तरीके से सेवन जरूर करें। ये आपको और आपके शरीर को कई फायदे पहुंचाएगा। तो दोस्तों, देर किस बात की, अभी से ही रोजाना आंवला खाना शुरू कर दीजिए।
Bye, take care, be happy. धन्यवाद।